हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सभी? आशा करते हैं आप सभी बहुत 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 अच्छे हैं और जहां भी हैं अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ बहुत ही ज़्यादा खुश है। तो अभी सुबह के बज रहे हैं आठ और मैं हूँ फार्म पे, क्योंकि अभी बहुत अच्छा धूप भी आया है तो अभी सारे मुर्गियों को बाहर निकालने वाली हूँ। लेकिन आ, कुछ मुर्गी बाहर आ चुकी है और कुछ अभी अंदर में ही है, कारण कि मुर्गियाँ काफ़ी बड़ी हो चुकी है तो वो लोग उड़ के बाहर भी जा रही हैं। तो इसीलिए जो है अभी इस नेट की मदद से आप लोग देख सकते हैं ये वाला जाली, तभी इसी की मदद से हम लोग फ्री रेंज का घेरा लगाएंगे। तो आप लोग बने रहे वीडियो में शुरू से लास्ट तक। अभी मैं आप सभी के साथ आ, शेयर करूंगी कि कैसे हम लोग फ्री रेंज को कवर करते हैं। वैसे तो आप लोग देखते ही हो, लेकिन बनाते हुए शायद ही आ, नहीं दिखा पाई होंगी, तो आज वो भी दिखाऊंगी, क्योंकि अभी आ, बड़ा वाला के लिए घेरा लगाना है और छोटे मुर्गी तो अभी इतनी जल्दी नहीं निकालते हैं, क्योंकि देख सकते हैं ये काफ़ी बड़े हैं, इसका साइज़ तो छोटे वाले जो मुर्गी है वो इससे निकल जाती है, एक महीने के बच्चे भी निकल जाते हैं। तो इसीलिए एक महीने के बच्चे को फिर कैसे जो है फ्री रेंज में छोड़ते हैं, तो उसके लिए भी आप लोगों को वीडियो में दिखाऊंगी, किसी और वीडियो में दिखाऊंगी कि उसको बाहर निकालने का तरीका कैसा होता है। तो अगर आप लोग चैनल पे पहली बार आए हैं, नए हैं, तो ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पे फार्मिंग से जुड़ी जानकारी आप सभी को मिलती रहती है। तो चलिए फिर, तो ये देखिए, ये फ्री रेंज का एरिया के लिए हमने जगह सेलेक्ट किया है, मतलब इतना ही बड़ा हमें फ्री रेंज बनाना है और बांस तो गड़ चुका है। इसके बाद अभी ये जो नेट है इसको बस लगाना है, उसके बाद हम सारे मुर्गियों को बाहर निकाल लेंगे। तभी जो है इसको लगाने के लिए देखिए वहाँ पे काम चल भी रहा है। यहाँ पे ये दो बांस इसलिए लगाया गया है क्योंकि free range Area के लिए भी दो दरवाजे हैं और उसी के लिए ये दो यहाँ पे बम्बू लगाए हैं। ये एक दरवाज़ा है, एक दरवाज़ा उधर है, देखिए वहाँ पे। तो अभी पूरा जब कंप्लीट लग जाएगा ना तो फिर आप लोगों को अच्छे से दिखेगा।
यहाँ पे जो बतख है वो अपने आप में ही मस्त है, उनको जो है बना बनाया तालाब मिला है, वो नहा रहे हैं, खेल रहे हैं, डुबकी मार रहे हैं और इनका खाना पीना सब हम लोग वहीं अंदर में ही दे देते हैं। और उसके बाद यहाँ पे ये काम अभी थोड़ी ही देर में कंप्लीट हो जाएगा, क्योंकि जाली को लगाने में ज़्यादा वक्त नहीं लगता है। तो जाली लग के कंप्लीट हो गया है। अभी मैं पानी ले जाकर रख लेती हूँ, उसके बाद फिर मैं फीड डाल दूँगी।
और वो हमारा desi फीडर है, हम लोग जुगाड़ू तरीके से फीड देते हैं। वैसे तो फीडर है, बहुत सारे हैं, लेकिन फीडर में क्या होता है, भीड़ लगाते हैं तो बाहर जब भी हम लोग दाना देते हैं ना, तो ऐसे हम लोग जो है बम्बू की है मदद से, जैसे बांस को हम लोग उसका एक पार्ट, उसका चौथाई पार्ट रखना है, उसका एक पार्ट को कट करना है और उसमें हम लोग फीड डाल देते हैं। तो क्या होता है कि उसमें बहुत अच्छे से दोनों तरफ से मुर्गियाँ खाती है और वेस्ट नहीं होता है और खाने में भी उन लोगों को सुविधा होता है, ज़्यादा जगह मिलता है। एक साथ काफ़ी सारे ढेर सारे मुर्गियाँ दोनों तरफ से खाती हैं तो बहुत इजी हो जाता है। और फीडर में बाहर में देते हैं ना, तो कभी-कभी क्या करते हैं कि फीडर को पलट भी देते हैं तो दाना जो है बर्बाद हो जाता है। वैसे खा लेते हैं लेकिन फिर भी जो मिट्टी में दब जाता है वो तो बर्बाद ही होता है। तो इस तरीके से हम लोग जो है घर पर ही जुगाड़ तरीके से फीडर बनाते हैं फ्री रेंज के लिए। और ये अंदर वाला फीडर था जो हमने एक निकाल दिया था और यहाँ पे मैंने रख दिया, बाकी हमने बम्बू पर ही फीड का सारा डाल दिया है। और अब जाकर मैं सारे मुर्गियों को निकाल दूंगी। कभी भी आप लोग फ्री रेंज में निकालें ना तो पहले दाना पानी रख ले, उसके बाद ही निकालें, क्योंकि वो लोग निकलने के बाद ना आपको डालने देंगे नहीं, एकदम हाथ से ही गिरा देंगे। तो इसीलिए पहले ही उन लोगों को निकालने से पहले डाल लीजिए, दाना डाल दीजिए, फिर पानी रख लीजिए, उसके बाद फिर निकालिए। तो जैसे ही बाहर आएंगे, जिसको जो खाना है, किसी को दाना पहले खाना होता है, किसी को पहले पानी पीना होता है, तो जिसको जो भी खाना पीना हो अपना अपना लग जाएंगे। तो देखिए एकदम से धड़धड़ा के निकल रहे हैं और अपने अपने काम में लग जा रहे हैं। काफ़ी लेट हो गया था आज, क्योंकि फ्री रेंज कवर नहीं था, इस वजह से थोड़ा लेट हो गया। धूप बहुत आ गया था और नहीं तो हम लोग सुबह साढ़े सात से आठ बजे के बीच निकाल देते हैं।
सारे मुर्गियां निकल चुके हैं और यहाँ पे देख सकते हैं अंडे हैं, क्योंकि मुर्गियां अंडा देना स्टार्ट हो चुकी है। तो हमको मिला है पूरे दो अंडे। अभी दूसरे रूम में देखते हैं।
तो इसमें भी थोड़े से मुर्गियां रह गई है अंदर, वो भी निकल जाएंगे। तब तक देखिए वो लोग कितना स्पीडली खाना ख़त्म कर रहे हैं। तो मैं इधर फीडर को लगा देती हूँ एक और फीडर, ताकि यहाँ पे ये लोग खाना खा ले, जो इधर उधर भटक रहे हैं ना उनके लिए। तो वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। तो इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।